नमस्कार दोस्तों, all tet taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी औरंगाबाद की तरफ से यह कार्यालय आदेश जारी किया गया, जिसमें बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या छब्बीस ऑब्लिक दो हज़ार तेईस के आलोक में अनुशंसित विद्यालय अध्यापकों के द्वारा पदस्थापन के उपरांत संबंधित विद्यालयों में योगदान किया गया है। सूची में अंकित विद्यालय अध्यापकों के द्वारा उपस्थापित शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों के अवलोकन से स्पष्ट है कि इनकी योग्यता विद्यालय अध्यापक हेतु समुचित नहीं है। अब आप ये बताइए कि इनकी योग्यता ही नहीं थी तो इनको नौकरी क्यों दिया गया और इनका सीट जो है वो बर्बाद क्यों किया, क्यों किया गया? क्योंकि बहुत सारे साथी हमारे मेरिट पे चढ़े हुए थे, कई साथी दो तीन नंबर से वंचित थे, उनको नौकरी नहीं दिया गया क्योंकि उनके पास में असली शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र था। डुप्लीकेट वालों को क्यों दिया गया? इसका जिम्मेदार कौन होगा? कोर्ट में मामला जाएगा, स्वाभाविक है सरकार भी फंसेगी और विभाग भी, सभी, क्योंकि आयोग ने इसमें बहुत बड़ी गलती किया। अतुल प्रसाद जी थे उस समय, अफरा तफरी में जो है वो रिजल्ट प्रकाशित कर दिए, उन्होंने सर्टिफिकेट का जांच भी किया, उसके बावजूद फिर से जो है फर्जी निकल रहे हैं। बिहार में हजारों लोग ऐसे हैं जो शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र नहीं रखते हैं, उनको नौकरी दे दिया गया। अभी आप सभी के सामने में देखिए एक एक करके ये जो जितने भी हमारे साथी हैं उनकी संख्या जो है वो सैंतीस है और ये सैंतीस सीट कितनी बड़ी संख्या है। ये जो सैंतीस सीट है इस पर जो हमारे साथी मेरिट में चढ़े हुए थे या एक दो नंबर से वंचित थे उनको ये नौकरी दिया जाता तो स्वाभाविक है कि भाई वो भी खुश होते, उनका परिवार भी खुश होता, समाज भी खुश होता और बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने में भी सहूलियत होती। लेकिन इस प्रकार से जिस जिनके पास में सही सही प्रमाण पत्र नहीं था उनको नौकरी दे करके सरकार ने और विभाग ने और आयोग ने जो सही अभ्यर्थी थे उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। तो स्वाभाविक है ये मामला तो बनता ही है। जो भी साथी हमारे औरंगाबाद से हैं या और जितने भी साथी हैं इस लिस्ट को इकट्ठा करके स्वाभाविक है एक केस आप सभी को करना ही चाहिए, न्यायालय से गुहार आपको लगाना ही चाहिए। इससे आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलेगा। मैं लगातार आप सभी का आवाज़ बुलंद कर रहा हूं सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर के, और आपने देखा होगा कि इसका प्रभाव भी पड़ा था। मैं अब फिर से आप सभी को कह रहा हूं कि ये जितने भी लिस्ट निकल रहे हैं सभी जिला का, सबका प्रिंट आउट निकाल करके एक एक करके रखिए और सभी साथी एकजुट होकर के न्यायालय जाइए कि भाई ये जो नौकरी से निकल रहे हैं ये सभी हमारी सीट है, क्योंकि मेरिट वाली सीट जो होनी चाहिए थी वो बिल्कुल असली, बिल्कुल सही सही अभ्यर्थियों का होना चाहिए था, उसमें फर्जी कहीं से भी नहीं होना चाहिए था। पर यह विभाग और आयोग की गलती है जिसके वजह से हम लोग बाहर रह गए और जो गलत थे वो अंदर चले गए। तो इसको लेकर के आप सभी को लगातार प्रयास करना चाहिए। मैं भी आप सभी का सहयोग दूंगा। all TET taiyari चैनल के माध्यम से आप सभी का आवाज़ मैं हर समय बुलंद करता हूं, करता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। यही निवेदन होगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि ये पर्दाफाश हो कि जो सही अभ्यर्थी थे वो बाहर ही रह गए और जो गलत थे उनको नौकरी मिल गया। तो आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। पल पल के अपडेट मैं आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूँ, देता रहूँगा, विश्वास दिलाता हूँ। आप सभी से यही निवेदन होगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। मैं एकजुट इसलिए रहने के लिए कह रहा हूं क्योंकि ये बिहार है, यहाँ पर आपका यदि आवाज़ बुलंद करना है तो सभी को एकजुट रहना होगा।